Ramnagar नाम के एक गांव में किशोर नाम का एक carpenter का काम करने वाला रहता था। गांव में बहुत सारे carpenter होने के कारण उसे ज्यादा काम नहीं मिलता था। इसी तरह उसकी आमदनी भी बहुत कम थी। वो किसी भी तरह ज्यादा पैसा कमाने के सपने देखता था। गांव में हर साल ganesh जी की मूर्ति की प्रतिष्ठा होती थी। हर साल कलाकारों को बुलाकर जो सबसे कम दाम में ganesh जी की मूर्ति तैयार करता था उसे ही कॉन्ट्रैक्ट मिलता था। हमेशा की तरह इस साल भी कोलकाता वालों को काम देने का निर्णय लिया गया। इतने में किशोर वहां पहुंच गया।
रुक जाइए, ये कैसा अन्याय है? जब हमारे ही गांव में इतने सारे कारीगर हैं तो आप मूर्ति बनाने का काम इन्हें क्यों दे रहे हैं? क्या बकवास कर रहा है तू? हमारे गांव में मूर्ति बनाने वाला है ही कौन? अगर आप लोगों को कोई आपत्ति ना हो तो उतने ही कम दाम में मैं सागौन के पेड़ से ganesh जी की मूर्ति तैयार करूंगा।
गांव वाले एकाएक आश्चर्यचकित हो जाते हैं। सब लोग सोचने लगते हैं कि इतने कम दाम में सागौन के पेड़ से मूर्ति कैसे बनाया जाएगा।
क्यों रे किशोर, दारू पी के आया है क्या? एक बार सोच ले, मैंने सोच विचार के ही बोला है। इस बार हमारे गांव में सागौन के पेड़ से बनाए हुए मूर्ति की ही प्रतिष्ठा होगी, उसकी जिम्मेदारी मैं लेता हूँ।
ऐसा बोलकर वो वहां से चला गया। गांव वाले ये सोचकर मान जाते हैं कि सागौन के पेड़ से बनाए हुए मूर्ति की वजह से आसपास के गांव में इनके गांव का अच्छा नाम हो जाएगा। ये सब क्या है जी? आप पागल तो नहीं हो गए? सागौन की लकड़ी से आप ganesh जी की मूर्ति कैसे बनाएंगे? हमारे पास इतने पैसे कहाँ हैं?
अरे मेरी जान, पागल मैं नहीं, ये गांव वाले हैं। पागल कहीं के, सागौन के पेड़ से मूर्ति बनाने के लिए बोलते ही मान गए।
देवी को कुछ समझ नहीं आ रहा था और वो अपने पति की तरफ देखते ही जा रही थी।
देख, अभी मूवी में हम जो हीरो और हीरोइन को देखते हैं वो बहुत खूबसूरत दिखते हैं, लेकिन वो सब मेकअप और ग्राफिक का कमाल है, सिर्फ बाहर से ही सुंदर दिखते हैं।
हाँ, तो क्या
अब मैं भी वैसा ही करूंगा, केवल बाहर के हिस्से मैं सागौन से बनाऊंगा, अंदर के सारे हिस्सों को घास और प्लास्टर ऑफ पेरिस से बना दूंगा, बस।
ये सब जरूरी है क्या? बताइए।
अरे पगली कहीं की, इस मूर्ति की वजह से आसपास के गांव में मेरा नाम हो जाएगा, तब मुझे बड़े बड़े काम करने के कॉन्ट्रैक्ट मिलने लगेंगे।
अच्छा,
हाँ, तू जाके सो जा, कल सुबह सुबह उठकर काम शुरू करना है।
जैसा किशोर ने कहा था उसी तरह उसने मूर्ति के बाहर उसने सागौन की लकड़ी इस्तेमाल की और अंदर उसने घास, मट्टी और प्लास्टर ऑफ पेरिस डाल दिया। मूर्ति बनकर तैयार थी। गांव का सरपंच आकर मूर्ति को देखकर बहुत खुश होता है और पैसे देकर चला जाता है।
सब कुछ अच्छे से हो गया, लेकिन अगर ये बात लोगों को पता चली तो हमारी परिस्थिति क्या होगी जी?
अरे पगली कहीं की, इस मूर्ति को वैसे भी एक हफ्ते में विसर्जन करवा देंगे। हमें बस तब तक इसका ध्यान रखना होगा, उसके बाद कोई भी पहचान नहीं पाएगा।
ऐसा बोलकर वो जोर से हंसने लगा। जैसा किशोर ने सोचा था, पूरे गांव में उसका अच्छा नाम हो गया। उसे बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट और भरपूर काम मिलता है। तुरंत वो कुछ और कारीगरों की मदद से एक बिजनेस भी चालू कर देता है। एक हफ्ता बीत जाता है। मूर्ति को विसर्जन के लिए ले जा रहे होते हैं। सारे गांव वाले मूर्ति के पीछे पीछे चल रहे होते हैं। किशोर भी वहीं खड़ा था। सब लोग किशोर की प्रशंसा कर रहे थे कि उसने इतनी अच्छी मूर्ति बनाई।
अरे किशोर, जैसे सुरेश प्रोडक्शन वाले छोटी छोटी मूवी बनाकर बड़े बड़े हिट मार लेते हैं, वैसे ही तूने भी इतने कम खर्चे में सागौन की बढ़िया मूर्ति बना डाली।
इस तरह उसकी प्रशंसा कर रहे थे और किशोर बहुत खुश हो रहा था। मूर्ति के विसर्जन के समय अचानक से बहुत बड़ी बारिश होने लगती है। किशोर के मन में डर शुरू हो जाता है। मूर्ति के अंदर रखी हुई मिट्टी, घास और प्लास्टर ऑफ पेरिस धीरे धीरे बारिश की वजह से पिघलकर बाहर आने लगते हैं। सारे गांव वाले आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि एक लकड़ी की मूर्ति से सीमेंट कैसे बाहर आ रहा है।
क्यों रे किशोर, ये सब क्या है? मूर्ति के अंदर से ये कचरा कहाँ से आ रहा है? तब किशोर डरते हुए बोलता है, कुछ नहीं साहब, मैं जरा पैसों की लालच में मूर्ति के बाहर सागौन की लकड़ी को इस्तेमाल किया और मूर्ति के अंदर मिट्टी, घास और प्लास्टर ऑफ पेरिस इस्तेमाल किया। मुझे माफ कर दीजिए।
इस तरह किशोर पूरे गांव वालों से माफी मांगता है। अपना प्लान चौपट हो जाने की वजह से और भारी नुकसान पर किशोर और उसकी पत्नी रोते रोते उस गांव को छोड़कर चले जाते हैं।
एक गांव में विशाल नाम का एक आदमी रहता था। वो पढ़ा लिखा था। कॉलेज के वक्त से श्रुति नाम की एक लड़की विशाल से प्यार करती थी। वो विशाल का पीछा किया करती थी और दूर से उसे देखकर खुश हुआ करती थी। उसे डर था कि कहीं उसने अपना प्यार जाहिर कर दिया तो विशाल मना ना कर दे।
एक दिन हिम्मत जुटाकर वो विशाल को एक प्रेम पत्र लिखने बैठी।
डियर विशाल, मैं तुम्हारे पीछे पागल हूँ। ये बात तुम्हें बताने के लिए मैं कब से तरस रही हूँ। तुम्हें नहीं पता, तुम्हारे गाड़ी की धक धक वाली बीट, तुम्हारे चलने की मचमच आवाज़ें सुनते ही मेरे दिल की धड़कन बढ़ जाती है। हर रोज़ दरवाजे पे खड़े होके तुम्हारे आने की राह देखती हूँ, तुम्हारा पीछा करती हूँ, तुम्हारी परछाई को छू के ही खुश हो जाती हूँ। मेरी मोहब्बत को स्वीकार कर लो, मुझसे शादी कर लो। तुम्हारी हर बात को, तुम्हारी हर जुल्म को मैं सहने के लिए तैयार हूँ। बस अब मेरी ज़िंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहती हूँ, तुम्हारे प्यार की भूखी।
वो नीचे अपना नाम लिखने ही वाली थी, उसे लगा कि अचानक पीछे से किसी ने उसके कंधे पे हाथ रखा है। वो डर गई और पीछे मुड़ के देखी तो पीछे उसकी दोस्त वासवी खड़ी दिखी।
क्यों री, बैठ के क्या लिख रही है? प्रेम पत्र लिख रही है क्या? किसे? वो मैं किसी से नहीं बोलूँगी, बताना। हाँ यार, 4 साल से प्यार कर रही हूँ, कहने से डरती हूँ, इसलिए मेरा सारा प्यार इस चिट्ठी में समेट रही हूँ। कौन है वो खुशनसीब?
बाहर से एक बुलेट बाइक जाने का आवाज आया। श्रुति पहचान गई कि वो विशाल की गाड़ी थी।
दिखाती हूँ, चल। वो आ रहा है, देख। अरे बाप रे, इसने तो अमीरज़ादे पे तीर मार दिया। इस बंदे को तो मैं हाथ से नहीं जाने दूंगी। ठीक है, जा अपना प्रेम पत्र दे आ। अरे नहीं, मुझे डर लगता है। डरती है तो फिर एक काम कर, चिट्ठी मुझे दे दे, मैं दे आती हूँ।
उसने श्रुति से चिट्ठी लिया और जाकर विशाल के गाड़ी के रास्ते में खड़ी हो गई। क्या हुआ? तुमने अपने मन में मेरे लिए इतना प्यार छुपाया है, मेरे भाग अच्छे हैं जो तुम्हारी जैसी लड़की मुझे मिल गई। ये देख के श्रुति के होश उड़ गए। बेचारी रोते रोते वहां से चली गई। इस तरह वासवी श्रुति को धोखा देकर विशाल के संपत्ति का मालकिन बनना चाहा, पर एक कोर्ट केस के चलते विशाल का सारा संपत्ति उसके हाथ से गया। पर विशाल ने हिम्मत नहीं हारी। एक दिन वासवी विशाल के घर आ पहुंची। हाँ डियर, बताओ क्या लाऊं, कॉफी या चाय?
ब्रेकअप चाहिए।
ब्रेकअप?
हाँ, ब्रेकअप चाहिए। तुमसे प्यार किया था तुम्हारी संपत्ति के लिए, अब तो तुम ठन ठन गोपाल हो, छुट्टे पैसे के वांदे पड़े हैं। अब तुम्हें लेके मैं क्या करूं?
ये सुनकर विशाल सुन पड़ गया। दूर से इस पूरी घटना पर श्रुति नजर रखे हुई थी।
उसने मुझे ठगा था। मेरी लिखी हुई पत्र उसने तुम्हें दी। मुझे तुम्हारे संपत्ति से मतलब नहीं है। मरते दम तक मैं तुम्हारे साथ रहूंगी।
श्रुति की बात सुनकर विशाल ने श्रुति को अपनाने का निर्णय कर लिया। विशाल के गांव के पास एक नदी था जिस पर बोटिंग करने कई सारे लोग आया करते थे और वो जगह पर्यटकों से भरा हुआ रहता था। कई सालों से विशाल सोच रहा था कि वो बोट बनाने का धंधा करे। बोट तो कई सारे हैं, पर पर्यटकों को मेरे बोट की तरफ खींचने के लिए मुझे कुछ अलग करना पड़ेगा।
ये खा लो, सुबह से तुमने कुछ खाया नहीं है।
एप्पल देखते ही विशाल के दिमाग में एक आइडिया आया। अगर हम अपने बोट्स को एप्पल के आकार में बनाएं तो पर्यटक हमारे बोट की तरफ आकर्षित होंगे। इसके बाद उसने एप्पल के आकार के बोट्स बनवाए और उन्हें नदी पर घुमाने लगा। विशाल के बोट्स के तरफ पर्यटक आकर्षित होने लगे। श्रुति के साथ उसने शादी कर लिया और अपनी जिंदगी आराम से गुजार रहा था। एक दिन विशाल से मिलने विशाल के तरफ से संपत्ति के लिए जिस लॉयर ने लड़ा था वो आए। सर, हाईकोर्ट में हम जीत गए हैं सर, आपका पूरा संपत्ति आपको वापस मिल गया है। ये सुनकर विशाल और श्रुति बड़ा खुश हुए। जब से तुम्हारे चरण मेरे घर में पड़े हैं, मेरी जिंदगी खिल गई है, तुम मेरी किस्मत हो। उसने अपनी बीवी की जम के तारीफ की। इधर वासवी को भी पता चल गया कि विशाल को अपना संपत्ति वापस मिल गया है। उसने मन ही मन सोचा,
अच्छा, क्यों मैंने उसे छोड़ दिया था, वरना आज महारानी बनके रहती।
ऐसे ही ज्ञानवर्धक कहानियों के साथ हम फिर मिलेंगे।